सूर्य नमस्कार आठ अलग-अलग आसनों की मदद से बारा चर्रणों में क्रम से किया जाता है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय से करना ज्यादा फायदे मंद होता है। सबसे पहले आप अपने दोनों पैरों को आपस में जूरते हुए बिना कंधों को जुकाए सीधे खड़े हो जाए। सुनिश्चित करें कि आपके हाथ शरीर के समी हो और आपकी ठोड़ी जमीन से समानागतर हो। अपने शरीर को दोनों पैरों पर समान रुप से संतुलित करें। इस थिती को समस्थिती कहा जाता है। पहले चरण को करने के लिए सांस लेते हुए अपने दोनों हाथों को आपस में जोड़ें और अपनी छाती के समीप नमस्कार मुद्रा में ले आएं। इसे प्रडामासन कहा जाता है। अब सांस छोड़ें। टांगें सीधी रखें। इस आसन को हस्त उत्तनासन कहा जाता है। अब तीसरे चरण के लिए धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को आगी की और तब तक जुकाएं जब तक आपकी दोनों हथेलियां आपके पैरों के दोनों तरफ जमीन को छूना लें। ध्यान रखें कि नीचे जुकते समय आपकी भुजाएं और सर एक ही साथ में हो। इस आसन को पादहस्तासन कहा जाता है। चौथे चरण को करने के लिए एक गहरी सांस अंदर लें। और अपने दाय पैर को पीछे की ओर ले जाएं। और अपने घुटने को जमीन पर सटा कर रख ही। सुनिश्चित करें कि आपका दाय पैर पंजो पर हो, आपका बाय पैर का घुटना 90 डिग्री पर हो, दोनों हथेलियां जमीन पर हो, आपके कूले नीचे और थोड़ी ऊपर की ओर हो। इस आसन को अश्वस अंचालन आसन कहते हैं। अब पाँच्वे चरण में एक ग कंधे सीधी रेखाने हो और साथ ही कंधे, पीठ और नितम भी एक ही सीध में हो। इस आसन को संतुलन आसन कहा जाता है। इस थिती में धीरे-धीरे सांस लें। छठा चरण सांस छोड़ें। अब अपने दोनों घुतनों को एक साथ जमीन पर रखें और अपनी छाती और म होनियां आपके शरीर के समीत हों। इस आसन को साष्टांग नमस्कार आसन कहा जाता है क्योंकि आपके शरीर के आठ अलग-अलग अंग जैसे दोनों पाउं के पंजे, दोनों घुटने, दोनों हथेलियां, छाती और माथा जमीन को छूते हैं। ध्यान रखें कि आपके श आमा नियरूक से वितरित हो। अब सात्वे चरण के लिए सांस अंदर लेते हुए अपनी श्रोनी यानि पेल्विस को नीचे लाते हुए अपने सर और छाती को आगे की और सरकाएं। और अपने शरीर के उपरी हिस्से को नाभी तक उठाएं। सुनिश्चित करें आपके पैरों के पंजे बाहर की ओर और टांगे सीधी हुँ। इस आसन को भुजंग आसन कहा जाता है। आठवा चरण धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने पैरों के पंजों को अंदर की ओर मोडें। और अपने कूलों को इतना उपर ले जाएं कि आपका शरीर एक परवत क आगा ले ले। सुनिश्चित करें आपकी दोनों टांगे सीधी हतेलियां जमीन पर हो और आपका सर भुजाओं के बीच हो। प्रयास करें कि आपकी एडियां जमीन को छू सकें। इस आसन को परवत आसन कहा जाता है। नौवे चरण के लिए अपने कूलों को नीचे और अपने बाया पैर के घुटने को जमीन पर रखते हुए पुण्ह अश्वस अंचालन आसन में आजाए। दस्वे चरण में अपना बाया पैर भी आगे लाएं। और सांस छोडते हुए पुण्ह पाधहस्तासन में आजाए। ग्यारवा चरण अब धीरे-धीरे सांस अ सुनिश्चित करें कि उपर आते समय आपकी भुचाएं और सर साथ में उपर आएं। बाहरवाचरन धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए उन्ह प्रणाम आसन में सीधे खड़े हो जाएं। अब इस पूरे अनुक्रम को अपने बाएं पेर से दोहरां। सूर्य नमस्कार से आपके फेफणों की शमता बढ़ती है। सूर्य नमस्कार आपके मेटबोलिजम में सुधार लाता है और मधुमे के प्रबंधन में उपयोगी पाया गया है। सूर्य नमस्कार अंतह स्रावी ग्रंतियों याने इंडोक्राइन ग्लैंड्स के स्राव को नियंत्रित करता है सूर्य नमस्कार आपको वजन को सही रखने में मदद करता है और आपके मेरूदंड और आपके कमर की मांस पेशियों को मजबूती प्रदान करता है उच्छ रक्तचाप यानी हाई बेपी के रोग्यों को इस आसन को सावधानी के साथ करना चाहिए हर्निया और पेप्टिक अलसर के रोग्यों को सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए सायटीका, सर्वाइकल स्पॉंडिलाइटिस और अक्यूट आर्थ्रैटिस के रोग्यों को भी सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। महिलाओं को मासिक ध्र्म के समय और गर्भावस्था में सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। नियमित रूप से सुर्य नमस्कार का भ्यास आपके शरीर को विशाक्त पदार्थों से मुप्थ यानि डीटॉक्स करता है और आलस को हटा कर पूरे शरीर को सक्रिय करता है भुजन्ग आसन भुजंग का अर्थ है नाग या कोब्रा इस आसन को करते समय आपके शरीर का उपरी हिस्सा जमीन से ठीक उसी तड़ा उठा रहता है जैसे एक कोब्रा अपना फन उठाये रहता है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको मकरासन की मुद्रा में आना होगा जिसके लिए आप जमीन पर पेट के बल लेट जाएं और अपने पैरों को एक दूसरे से दूर रखें अपने माथे को अपनी हथेलियों पर रखें और अपने शरीर को आराम दें अब मकरासन से आगे बढ़ते हुए अपने दोनों पेरों को आपस میں जोड़ें और अपने हाथों को सामने की और खीचें। अपने माथे को जमीन पर रखें। अब अपनी हथेलियों को अपनी छाती के समीप रखते हुए अपनी कोणियों को उठाएं। एक गहरी सांस लेते हुए और अपनी ठोड़ी को उंचा करते हुए अपने शरीर को नाभी के हिस्से तक जमीन से उठाएं। नीच दर्द में आराम मिलता है। भुजंग आसन पेट की चरबी को घटाता है और कब्स की परेशानी से मुक्ति दिलाता है। ये आसन सांस संबंधी तकलीफों को दूर करने में सहायक सिध होता है। हरनिया और अलसर के रोगियों और गर्भुवती महिलाओं को ये आसन नह करना चाहिए। 15-30 सिकंड इस थिति में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे से अपने शरीर के उपरी हिसे को नीचे लाते हुए अपने हाथों को सामनी की ओर खीचे और उन्हा मकर आसन की मुद्रा में आने के पश्चात आराम दायक सांस ले। भुजंग आसन तना और मन दोनों स्वस्त रहेंगे। त्रिकोन आसन इस आसन को ये नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इसे करते समय हमारा शरीर यानी हाथ, पैर और रीड की हटी एक त्रिकोन का आकार ले लेते हैं। तो इस आसन को करने के लिए आप सीधे खड़े हो जाएं। अब अपने पैरों को परस पर आराम दायक दूरी पर रखकर खड़े हो जाएं। धीरे धीरे अपने हाथों को उपर उठाएं ताकि वो आपके दोनों कंधों की सीध में आ जाएं। सुनिश्चित करें कि हाथ एकदम सीधे और एक स्तर पर हो उपर नीचे या आगे पीछे नहीं। अ अपने दाहिने पैर के पंजे को 90 डिगरी घुमाएं। अब एक लंबी गहरी सांस लें। और फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को दाहिनी ओर कमर से चुकाएं। दाहिने हाथ से अपनी दाहिनी एडी को छूने का प्रयास करें। और अपने बाएं हाथ को ऊपर आस्मान की ओर उठा ले हो सकता है आप में से कुछ अपने हाथ को अपनी एड़ी तक ना पहुंचा पा रहे हो तो ऐसे में अपने हाथ को वही तक ले जाईए जहां तक आपका हाथ बिना किसी तनाव के पहुंच सके इस धिती में कुछ देर आराम से रहें सामान्य रूप से सांस लें और छोड़े पूरे शरीर में आराम को अनुभव करें अब धीरे-धीरे सांस अंदर लेते हुए वापस उपर की ओर आईए और अपने दाहिने पैर को सीधे कर लीजी अब अपने बाय पैर के पंजे को घुमाए और दुबारा यही आसन अपनी बाई तरफ से दोराए ये आसन जितना सरल है उतना ही उपयोगी भी है ये आपके कमर की मानस्पेशियों को मजबूत बनाता है और आपको चप्टे तल यानी फ्लैट फूट की समस्या से भी बचाता है जंगाओं, कंधो, छाती तथा रीड की हड़ी को मजबूत और लचीला बनाता है लेकिन अगर आपको गर्दन या पीठ पर चोट लगी हो, स्लिप डिस्क या साइटी का जैसे पिड़ाएं है तो कृपया इस आसन को ना कर जब आप लंबी गहरी सांसें लेते और छोड़ते हैं तो ये आपके मानसिक तनाव और चिंता का भी निवारन करता है ताड आसन ताड यानी ताड का पेड़ इस आसन को करते समय आपके शरीर की स्थिति ताड के पेड़ की तरह उची और मजबूत हो जाती है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले अपने पेरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रखकर सीधे खड़े हो जाएं अब अपने हाथों को कंधों तक उठाएं अथीलियों को सामने रखकर अपनी उंग्लियों को आपस में पकड़ें और फिर धीरे से कलाईयों को बाहर की तरफ मोड़ें अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपनी भुजाओं को कंधों की सीध में उठाते हुए सर के उपर ले जाएं इस सवस्था में अपने शरीर को स्थिर करने के बाद अब धीरे धीरे अपनी एडियों को जमीन से उपर उठाएं और पंजों के बल खड़े हो जाएं अब बिना अपना संतुलन खोए बिना पैरों को हिलाए इस थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहें सामान्य रूप से सांस लें और छोड़े कुछ देर आराम से रहें शुरुवात में संतुलन बनाना थोड़ा कठिन हो सकता है इसके लिए आप अपने सामने एक बिंदू पर अपनी आखें केंद्रित करें इस आसन के नियमित अभ्यास से संतुलन बनाना सरल हो जाएगा ये आसन रीड से जुड़ी दंत्रिकाओं के संगुलन को ठीक करता है शरीर की मुद्राओं यानी पॉस्चर को बहतर बनाता है इससे जांग, घुटने और एडिया मजबूत होते हैं यदि आप, रिदय रो, सर्चक्राना या पैरों में सूची हुई नसों जिसे वैरिकोज वेन कहते हैं से पीडि थोंग, तो ये आसन ना करी दस से पंद्र सिकंड तक इस मुद्रा में रहने के बाद, धीरे से अपनी सास छोड़ते हुए, अपनी एडि को वापस जमीन पर रखी धीरे से उंग्लियों को खोले और अपने हाथों को नीचे लाकर वापस सीधे खड़े हो जाए इस आसन का नियमित अभ्यास, शारिरिक और मानसिक संतुलन विक्सित करता है शशांक आसन, संक्स्कृत में शशांक का अर्थ है खरगोश इस आसन में आपके शरीर की स्थिती एक खरगोश की तरह हो जाती है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आप वजरासन की मुद्रा में बैठ जाएं अपने हाथों को अपने घुटनों पर रखें अब अपने दोनों घुटनों को आराम दायक स्थिती में जितना हो सके उतना फैलाएं सुनिश्चित करें कि आपके पैर के अंगुठे एक दूसरे को परस पर छुः रहे हो अब अपनी हथेलियों को घुटनों के बीच रखें अब सास छोड़ें और अपनी हथेलियों को आगय की ओर खीचते हुए अपने शरीर को जुकाएं सुनिश्चित करें कि आपकी भुजाएं समानतर हों और आपकी ठोड़ी जमीन पर अपनी द्रिष्टी सामने की ओर बनाय रखते हुए इस मुद्रा में कुछ देर आराम से रहें सामा नेरूप से सांस लें और छोड़ें शशांक आसन कब से रहत दिलाता है और पाचनक्रिया में सुधार लाता है ये आसन पीच दर्द में भी रहत दिलाता है हाई बीपी यानि उच्चे रक्तिचाप के रोग्यों को ये आसन सावधानी के साथ करना चाहिए घुटनों में गठ्या की शिकायत के रोग्यों को ये आसन सावधानी से या फिर नहीं करना चाहिए यदि आपके पीठ में अत्यधिक दर्धो तो कृपया ये आसन ना करें कुछ समय तक शशांकासन में रहने के बाद सांस लेते हुए उपर आएं और अपने शरीर को सीधा करें अब सांस छोड़ते हुए उन्ह वजरासन में आ जाएं अब अपने शरीर को एक तरफ जुगाते हुए अपने दोनों पैरों को सामने की ओर सीधा करें और विश्राम आसन में आने के पस्चात विश्राम करें नियमित रूप से करने पर शशांक आसन आपको तनाव और प्रोध घटाने में मदद करता है